भारत के प्रमुक एतिहासिक व्यक्तित्व धीरज पांडेय द्वारा लिखित द्वितिय कनिश्क प्रथम कनिश्क का पौत्र था दो कनिश्कों के कारण अश्वघोष के समयस असंदिक्द रूप से निरनीत नहीं था विंटर निट्स के अनुसार कनिश्क 125 इस्वी में सिंघासन पर आसीन हुआ था तद्नुसार अश्वघोष का इस्थितिकाल भी द्वितिय शती इस्वी माना जा सकता है परन्तु अधिकांच विद्वानों की माननता है कि कनिश्क शक्स समवत का प्रवर्तक है ये समवत्सर 78 इस्वी से प्रारंब हुआ था इसी आधार पर कीत अश्वघोष का समय सौ इस्वी के लगभग मानते हैं कनिश्क का राज्यक काल 78 इस्वी से 125 इस्वी तक मान लेने पर महकवी अश्वघोष का इस्थितिकाल भी प्रथम शताबदी माना जा सकता है बौत धर्म के ग्रंतों में भी ऐसे अनेक प्रमान मिलते हैं जिनके आधार पर अश्वघोष समराट कनिश्क के समकालीन सिद्ध होते हैं चीनी परंपरा के अनुसार समराट कनिश्क के द्वारा कश्मीर के कुंडलव में आयोजित अनेक अन्तह साक्ष भी अश्वघोष को कनिश्क का समकालीन सिद्ध करते हैं अश्वघोष कृत बुद्ध चरित का चीनी अनुवाद ईसा की पांचवी शताबदीत का लगता है इससे विदित होता है कि भारत में परियाप्त रूपेंड प्रचारित होने के बाद ही इसका चीनी अनुवाद हुआ होगा समराट अशोक का राज्यकाल ईस्वी पूर्व दोसो उनहत्तर से दोसो बत्तीस ईस्वी पूर्व है ये तथ्य पूर्ण तह इतिहास सिद्ध है बुद्ध चरित के अंतमे अशोक का उलेख होने के कारण ये निश्चित होता है कि अश्वगोष अशोक के परवर्ती थे चीनी परंपरा अश्वगोष को कनिश्क का दीख्षा गुरु मानने के पक्ष में है अश्वगोष कृत अभी धर्म पिटक की विभाषा नामनी एक व्याख्या भी प्राप्थ होती है जो कनिश्क के ही समय में रची गई थी अश्वगोष रचित शारी पुत्र प्रकरण के आधार पर प्रोफेसर लिवडर्ज ने इसका रचनाकाल हुविश्क का शासनकाल स्वीकार किया है हुविश्क के राज्यपाल में अश्वगोष की विधानसभा एतिहासिक द्रिष्टी से आप्रमानिक है इनका राज्य रोहन काल कनिश्क की मृत्यू के बीस वर्ष के बाद है हुविश्क के प्राप्त सिक्कों पर कहीं भी बुद्ध का नाम नहीं मिलता किन्तु कनिश्क के सिक्कों पर बुद्ध का नाम आंकित है कनेश्क बौद धर्माव लंबी थे और हुविश्क ब्रामण धर्म का अनुयाई था अता अश्वगोश का उनके दर्बार में विद्यमान होना सिद्ध नहीं होता संस्कृत के प्रथम बौद महाकवी अश्वगोश के जीवन वृत से संबंधित अत्यल्प विवरन ही प्राप्थ है सौंदर नंद नामक महाकावे की पुश्पिका से ग्यात होता है कि इनकी माता का नाम सुवर्नाक्षी था तथा ये साकेत के निवासी थे ये महाकवी के अतरिक्त भदंत आचार्य तथा महावादी आदी उपाधियों से विभूशित थे उनके कावियों की अंतरंग परीक्षा से ग्यात होता है कि वे जाती से ब्रामर थे तथा वैदिक साहित्य महाभारत रामायन के मरमग्य विद्वान थे उनका साके तक होना इस तथे का परिचायक है कि उन पर रामायन का व्यापक प्रभाव था समराट कनिश्क के राजकवी अश्वगोश बौद धर्म के कटर अनुयाई थे इनकी रचनाओं पर बौद धर्म एवं गौतम बुद्ध के उब्देशों का परियाप्त प्रभाव परिलक्षित होता है अश्वगोश ने धर्म का प्रसार करने के उद्देश से ही कविता लिखी थी अपनी कविता के विशय में अश्वगोश की सूसपष्ट उद्धोशना है कि मुक्ति की चर्चा करने वाली ये कविता शांती के लिए है विलास के लिए नहीं काविय रूप में ये इसलिए लिखी गई है ताकि अन्यमनस्क शोता को अपनी और आकरिष्ट कर सके अश्वगोश बौध दर्शन साहित्य के प्रकांड पंडित थे इनकी गणना उन कलाकारों की शेणी में की जाती है जो कला की यवनिका के पीछे छिपकर अपनी मानिताओं को प्रकाशित करते हैं इन्होंने कविता के माध्यम से बौध धर्म के सिध्धानतों का विवेचन कर जन साधारन के लिए सरल, सुलब इवं आकर्शक बनाने का सफल प्रयास किया इनकी समस्त रचनाओं में बौध धर्म के सिध्धानत प्रति बिम्वित हुए हैं भगवान बुद्ध के प्रति परिमित आस्था तथा अन्य धर्मों के प्रति सहिष्णुता महाकवी अश्वघोष के व्यक्तित्व की अन्यतम विशेष्टा हैं अश्वघोष कवी होने के साथ ही संगीत मरमग्य भी थे उन्होंने अपने विचारों को प्रभावशाली बनाने के लिए कावे के अतिरि उनके व्यक्तित्व में कवित्व तथा आचार्यत्व का मनिकांचन सैयोग था उन्होंने सज सूची महयान शद्धोत पादशास्त्र तथा सूत्रा लंकार अथवा कल्पना मंडिति का नामक धर्म और दर्शन विशियों के अतिरिक शारी पुत्र प्रकरन नामक एक अश्वघोष का कीर्ती स्तंब है इसमें कवी ने तथागत के सात्विक जीवन का सरस वर्नन किया है सौंदर नंद अश्वघोष प्रनीत द्वितिय महा कावे है इसमें भगवान बुद्ध के अनुज नंद का चरित वर्नन है इन रचनाओं के माध्यम से बौध धर्म के स सिद्धान्तों का विवेचन कर उन्हें जन साधारन के लिए सुलब कराना ही महा कवी अश्वघोष का मुख्य उद्धेश था इनकी समस्त रचनाओं में बौध धर्म के सिद्धान्त सूस पष्ट रूप से प्रतिबिम्वित हैं अश्वघोष प्रनीत महा काव्यों में बुद्ध चरीत अपून तथा सौंदरानंद पून रूप में मूल संस्कृत में उपलब्ध हैं पुष्यमित्र शुंग उत्तर भारत के शुंग सामराज्य के संस्थापक और प्रथम राजा थे इससे पहले वो मौर्य सामराज्य में सेनापती थे प्राचीन भारतिय शा अब्ध का प्रयोग किया गया। की एक महत्तोपूर घटना है विदर्ब के साथ संघर्ष, विदर्ब राज्य का उत्थान मौर्य सामराज्य के अवसेशों पर हुआ था। मालविकागनी मित्रम से हमें इस संघर्ष के विशय में जानकारी मिलती है। उस समय की दूसरी महत्वपून घटना है भारत पर यवनोंपक का आक्रमन एवं पुष्यमित्र शुंग के साथ उसका युद्ध। गारगी संगिता के युग पुराण से पता चलता है कि यवनों ने साकेत यानी अयोध्या, पांचाल यानी गंगा यवना के दोआब और मथ पर विजय हासिल कर ली। अलग समय से जोडते हैं। सामराज्य उत्तर में हिमाले से लेकर दक्षिन में बरार तक तथा पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगद तक फैला हुआ था। विवावदान और तारानात के अनुसार जालंदर और स्याल कोट पर भी उसका अधिकार था। सामराज्य के विभिन भागों में राजकुमार या राजकुल के लोगों को राज़पाल नियुक्त करने की परंपरा चलती रही। पुष्यमित्र ने अपने पुत्रों को सामराज्य के विभिन निक्षेत्रों में सहे शासक नियुक्त कर रखा था और उसका पुत्र अग्मित्र विदिशा का उपर राज़ा था। धन देव कौशल का राज़पाल था। राजकुमार जी सेना के संचालक भी थे। पुष्यमित्र शुंग की मृत्यू 151 एस्वी पूर्व के पश्चात इस सामराज्य का पतन होना शुरू हो गया। उसकी मृत्यू के सौ वर्षों के अंदर ही शुंगों की सत्ता भी समाप्त हो गई। प्राप्त मुद्रा के आधर पर अनेक विद्वान मानते हैं कि उसकी मृत्यू के साथ ही शुंगों का राजनेतिक महत्व कमजोर हो गया। संत दादू दयाल संत कबीर के शिश्यों में से एक थे। संत कवी दादू दयाल का जन्म फागुन समवत 1601 सन 1544 एसवी को हुआ था। दादू दयाल का जन्म भारत के राज्य गुजरात के एमदाबाद शहर में हुआ था, पर दादू के जन्म स्थान के बारे में विद्वान एक मत नहीं है। दादू पंथी लोगों का विचार है कि वो एक छोटे से बालक के रूप में एमदाबाद के निकट साबरमती नदी में बहते हुए पाए गए। कारण ही आत्मा और परमात्मा के मध्य भेद होता है। दादू दयाल ने इश्वर प्राप्ती के लिए गुरू को अत्यंत आवश्चक बताया। अच्छी संगती, इश्वर का स्मरण, एंकार का त्याग, सैयम एवं निर्भीक उपासना ही सच्ची साधना है। दादू दयाल ने विभिन्य प्रकार के सामाजिक आडंबर, पाखंड एवं सामाजिक भेद भाव का खंडन किया। जीवन में साधगी, सफलता और निश्चलता पर विशेश बल दिया। सरल भाषा एवं विचारों के आधार पर दादू को राजस्थान का कबीर भी कहा जाता है। निर्गुण उपासना के समर्थक संत दादू बहरी साधना से ध्यान हटा कर व्यक्तिगत साधना पर जोर देते थे। दादू ने ईश्वर की भक्ती को समाज सेवा और मानविय द्रिष्टी से जोडा। दादू ने एहंकार से दूर रहकर विनम्रता से ईश्वर के प्रती समर्पित रहने की शिक्षा दी है। दादू ने बताया कि ईश्वर की प्राप्ती न केवल प्रेम और भक्ती के माध्यम से ही संभव है बलकि मानवता के प्रती सेवा से भी पधारे यहां उन्होंने मानव मानव के भेद को दूर करने वाले सच्चे मार्ग का उबदेश दिया। दादु जी के सच्चंग से प्रभावित होकर अकबर ने अपने समस्त सामराज्य में गौ हत्या बंदी का फर्मान लागू कर दिया। यहीं पर उन्होंने ब्रह्म धाम दादु द्वारा की स्थापना की जिसके दर्शन मात्र से आज भी सभी मनो कामनाएं पूर्ण होती हैं। ततपश्चा श्री दादु जी ने सभी संत शिष्यों को अपने ब्रह्मलीन होने का समय बताया। ब्रह्मलीन होने के लिए निर्धारित दिन जिष्ट कृष्ण अश्टमी संबत 1660 के शुब समय में श्री दादु जी ने एकांत में ध्यान मगन होते हुए सत्यराम शब्द का उच्चारण कर इस संसार से ब्रह्म लोक को प्रस्थान किया। श्री दादु दयाल जी महराज के द्वारा स्थापित दादु पंथ वदादु पीट आज भी मानव मात्र की सेवा में निर्विग्न लीन है। नाना सहब धोंडु पंथ नाना सहब सन 1857 के भारतिय स्वतंत्रता के प्रथम संग्राम के शिल्पकार थे। उनका मूल नाम धोंडु पंथ था। स्वतंत्रता संग्राम में नाना सहब ने कानपूर में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोहियों का नेतरित्व किया। नाना सहब ने सन 1824 में वेनुग्राम निवासी माधव नारायन राव के घर जन्म लिया था। इनके पिता पेश्वा बाजी राव दृतिय के सगोत्र भाई थे। पेश्वा ने बालक नाना राव को अपना दत्तक पुत्र स्विकार किया और उनकी शिक्षा दीक्षा का प नियुक्त कर दिया था, किन्तो उनकी मृत्यू के समय तक हिंदुस्तान की राजनीती में अंग्रेजों की नीतियां बदल चुकी थी। लौड डलहोजी की डॉक्ट्रिन ओफ लैप्स की नीति के कारण कोई भी शासक स्वयम के पुत्र नहोने पर किसी दूसरे के पुत्र क अपना उत्राधिकारी घोशित नहीं कर सकता था। इन्ही परिस्तियों में 28 जनवरी 1851 के दिन पेश्वा का स्वर्गवास हो गया। बिटिश सरकार ने पेश्वा के बाद नाना सहब को पेश्वा का राजनीतिक उत्राधिकारी मानने से मना कर दिया। पेश्वा की उपाधि और उसके पद का। बिटिश सरकार ने नाना सहब को पेश्वा के पद के राजनीतिक और व्यक्तिगत विछेशादिकारों से भी वंचित कर दिया। बिटिश सरकार ने ये आदेश दिया कि नाना सहब पेश्वा की उपाधि प्राप्त करने का प्र उनकी शस्त्रागार के साथ अपने नियंत्रण में ले लिया। लॉर्ड डलहौजी ने पेश्वा बाजी राव द्वितिये की मृत्यू के बाद उन्हें मिलने वाली आठ लाग की पैंशन भी बंद कर दी। इस पर नाना साहिब ने आवेदन दे कर पैंशन फिर से चालू कर ने की आजना की। जिसे ब्रिटिश सरकार ने खारेज कर दिया। नाना साहब को अपने आश्रितों को वेतन देना होता था और अन्य खर्चों की भरपाई करनी होती थी। लेकिन पैंशन बंद हो जाने के बाद इस कारे में बहुत दिक्कते आने लगी। भारत में भी असफल रहा। अंग्रेजों के इस व्यवहार ने नाना साहब और अजिमुल्ला खां को ब्रिटिश सरकार का शत्रू बना दिया। 1857 में जब मेरट में करांती का श्री गणेश हुआ तो नाना साहब ने बड़ी वीरता और दख्षता से करांती की सेनाओं का कभी सामगरी प्राप्त की। कानपुर के अंग्रेज एक गड़ में कैद हो गए और क्रांती कारियों ने वहां पर भारतिय ध्वजा फेराई। एक जुलाई 1857 को जब कानपुर से अंग्रेजों ने प्रस्थान किया तो नाना साहब ने पूर्ण स्वतंतरता की घोशना की तथ पेश्वा की उपादी भी धारन की। नाना साहब का अदम में साहस कभी भी कम नहीं हुआ और उन्होंने क्रांतिकारी सेनाओं का बराबर नेत्रित्व किया। फतेपुर आदी के स्थानों में नाना के दल से और अंग्रेजों में भीशन युद्ध हुए। कभी क्रांतिक जीते तो कभी अंग्रेज तथा पी अंग्रेज बढ़ते आ रहे थे। इसके अनंतर अंग्रेजी सेनाओं को बढ़ते देख नाना साहब ने गंगा नदी पार की और लखनों को प्रस्थान किया। भारतिय इतिहास की किताब में स्वन अक्षरों में दर्ज है इनका अंग्रेज सरकार ने नाना साहब को पकड़वाने के निमत बड़े बड़े इनाम घोशित किये किन्तु वे निश्फल रहे। 1857 के विद्रोह को कुचलने के बाद भी ब्रिटिज सरकार नाना साहब को पकड़ नहीं पाई। नाना साहब शिवाजी की भांती छापे मार य नहीं आये। 1857 विद्रोह के असफल होने पर नाना साहब सपरिवार नेपाल चले गए। अपने नेपाल प्रवास के दौरान वे देवखारी ग्राम में रुके थे। नेपाल में ही 34 वर्ष की अवस्था में बुखार से पीडित होकर नाना साहब की 6 अक्तुबर 1858 को मृत नाना साहब पेश्वा की समाधी मध्यप्रदेश के राजगर जिले के कुरावर के पास पीलू खेडी में है। श्री गुरु अर्जुन देव जी का जन्म श्री गुरु रामदास जी के ग्रिह में माता भानी जी की कोक से वैशाक बदी साथ समवत 1620 मुताबिक 15 अप्रेल 1563 इस्वी को गोईंदवाल साहिब में हुआ। इनका पालन पोशन गुरु अमरदास जी जैसे गुरु तथा बाबा बुढधा जी जैसे महापुरुशों की देख रेक में हुआ। इन्होंने गुरु अमरदास जी से गुर्मुखी की शिक्षा हासिल की, गोईंदवाल साहिब जी की धर्मशाला से आपने देवनागरी, पंडित बेनी से संस्कृत तथा अपने मामा मोहरी जी से गनित विद्या हासिल की। ग्रंद साहिब का संपादन गुरु अरजुन देव जी ने भाई गुरुदास की सहायता से 1604 में किया था। गुरु जी ने संदेश दिया कि महान जीवन मूलियों के लिए आत्म बलिदान देने को सदैव तयार रहना चाहिए। गुरु अरजुन देव ने अमरित सरोवर का निर्मान कराकर उसमें हरमिंदर साहब का निर्मान भी कराया, जिसकी नीव सूफी संत मियामीर के हाथों से रखवाई गई थी। सुख्मनी साहिब उनकी अमर्वानी है। गुरु जी ने संदेश दिया कि महान जीवन मूलियों के लिए आत्म बलिदान देने को सदैव तयार रहना चाहिए। उन्होंने एक नगर भी बसाया, जिसका नाम रखा गया तरन तारन नगर। अरजुन देव की रचना सुश्मन पाठ का सिख नित्य परायन करते हैं। अकबर की मौत के बाद उसका पुत्र जहांगीर बाश्या बना, वो गुरु जी की बढ़ती लोग प्रियता को पसंद नहीं करता था। उसे ये बात पसंद नहीं आई कि गुरु जी ने उसके भाई खुसरो की मदद की। उसने गुरु जी को शहीद करने का फैसला कर लिया। इतिहास कारों का ये भी मत है कि शहजादा खुसरो को शरण देने के कारण जहांगीर गुरु अरजुन देव जी स नाराज था पंद्रमाई 1606 इसवी को बाश्चाहने गुरुजी को परिवार सहित पकड़